अब आप देख रहे हैं मेरा टेक्स सेलेशन इट्यूब चैनल तो दोस्तो आज कल बहुत सरा लगों को जीओ फोर्जी नेट इवज करते रहते हैं और उस जीओ फोर्जी नेट को इवज करके बहुत सरे पॉबलम आती है तो दोस्तो मैं आज आपको बाता हूँगा क्यासे आप जीओ नेट फोर्बलम को सॉल्व करते हैं तो दोस्तो इसको चेक करने के लिए सबसे पहला आपको जो इंटरनेट कानेक्शन के आप करके ओन कर लीजिए और आपको जो पॉबलम इसको चेक कर लीजिए तो दोस्तो आप देख लीजिए या फर कोई भी तरह नेट कान connection के one symbol नहीं आती है तो दोस्तों इस problem को solve करने के लिए आपको जो करना पड़ेगा मैं बाता हूँ सबसे पहला आपको जो setting पर जाना पड़ेगा तो दोस्तों देख लीजिए यहां पर setting setting पर क्लिक किजिए और उसका बाद आपको SIM card manager पर जाएगा और आप देख लीजिए आपको SIM activate है या नहीं तो दोस्तों SIM card पर क्लिक किजिए ओके दोस्तों देख लीजिए SIM on G4G LTE 3G 2G ठीक है तो दोस्तों उसका बाद आपको mobile network पर क्लिक किजिए और क्लिक करना के बाद आप देख लीजिए network mode SIM on LTE 3G 2G उसको क्लिक किजिए और आपको LTE only क्लिक किजिए ओके उसका बाद आप देख लीजिए यहां पर ठीक है access point name पर क्लिक किजिए क्लिक काने का बाद आप देख लीजिए access point name setting are not available for this user तो दोस्तो सबसे पहला इस पर add पर क्लिक किजिए क्लिक काने के बाद आप ठोड़ा सा resistant इसको add कर लिजिए तो दोस्तों सबसे पहला name पर किख किजिए क्लिक करने के बाद आप लिखिए तो दोस्तों ठीक है उसका बाद थोड़ा षा निच आएगा और देख लीजिए a.pn type उसका क्लिक कीजिए और default ठीक है deze पर default कर दिजिए, उसका बाद आपको more button पर क्लिक कीजए और फचन काशulebank क्वाइब का लिजिए तो दोस्तों देख लीजिए दोड़ा लिजे आपको जो net connection LTE आएगा और आपको problem solve हो गया तो दोस्तों आप कोई भी तरह एक भी ब्राउजर पर जाएगा और आपको जो net browsing net problem आपको देख कर लिजे तो दोस्तों में YouTube पर जाएगा तो दोस्तों देख लिजे ब्राउजिंग हो गया ओ ओके जियो पेज खुल जाएगा तो net problem solve हो गया तो दोस्तों इस वीडियो पसंद आजाए तो जोरो लाइक कीजिए और हो सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू फॉर रॉसिंग वीडियो बाई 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 आन टेक केर